हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आप एक नया iPhone जो है खरीद के ला चुके हो या फिर एक नया iPhone लेने वाले हो आगे बिग बिलियन डे सेल में, चाहे वो 16 हो, 15 हो, 14 हो, कोई भी। तो ये वाला वीडियो आपके बहुत काम का है क्योंकि एकदम फ्री मेथड बताऊंगा मैं आपको किस तरीके से आप कंप्लीट डेटा ट्रांसफर कर सकते हो पुराने iPhone से नए iPhone के ऊपर या फिर पुराने Android से नए iPhone के ऊपर। अगर आपने अपना iPhone बेच दिया है पहले ही, तब आप डेटा ट्रांसफर कैसे कर सकते हो वो भी बताऊंगा। अगर आपने iPhone नहीं बेचा है तब आप कैसे कर सकते हो डेटा ट्रांसफर वो भी बताऊंगा। और अगर आपके पास आपका Android फोन है और नया iPhone लेके आते हो तो भी बताऊंगा। और अगर आपने नए iPhone के ऊपर ऑलरेडी सेटअप कर लिया है और डेटा ट्रांसफर नहीं किया है तो भी किस तरीके से आप ट्रांसफर कर सकते हो वो भी बताऊंगा। तो Whatsapp भी ट्रांसफर हो जाएगा, सारी चीजें हंड्रेड परसेंट आपकी ट्रांसफर होगी इंशाल्लाह, कोई टेंशन वाली बात नहीं। आप बस ये वीडियो को फॉलो करिए अच्छे से, और चैप्टर्स दिया है मैंने अलग अलग कंडीशन के लिए, उसको फॉलो कीजिए। पूरा वीडियो आप नहीं भी देखेंगे तभी भी चलेगा। iPhone के अंदर डेटा ट्रांसफर पुराने iPhone से नए iPhone में सबसे बेस्ट मेथड जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये है कि आपके पास एक तो कंडीशन है कि आपके पास आपका iPhone है पुराना वाला, नया वाला भी आप लेके आ गए। जैसे समझो मैं यहाँ पे लेके आ गया ये टील कलर का iPhone 16 प्लस, आपके सामने इसको ओपन करता हूँ, ऑन कर देता हूँ, फर्स्ट बूट कर लेंगे। तो पुराना iPhone अगर आपके पास है तो ये जो स्टेप्स है वो फॉलो करेंगे आप। अगर पुराना iPhone नहीं है आपके पास तो क्या करना है वो फिर अगले चैप्टर में आपको देखने मिल जाएगा। तो नीचे जो टाइम स्टैम्प्स है, चैप्टर है, उसके हिसाब से आप स्किप कर सकते हैं। नया iPhone जब आप लेके आते हो और पुराना iPhone आपके पास है तो iPhone को कभी भी जैसे बॉक्स से आप निकालते हो तभी सेटअप कर लेना होता है आपको। अगर आपने जैसे मेरा यहाँ पे ये iPhone 16 प्रो है और इसको मैंने सेटअप कर लिया है तो यहाँ पे डेटा ट्रांसफर हो नहीं सकता। इस केस में आप क्या करेंगे, आपका जो फोन जिसके अंदर आपने सेटअप कर लिया ऑलरेडी, मतलब नया वाला फोन, उसको आपको कंप्लीटली जो है रीसेट करना पड़ेगा। रीसेट करने के बाद ही पुराने iPhone से नए iPhone पे डेटा ट्रांसफर होगा। तो नए फोन में अगर समझो कुछ फोटोज वगैरह है तो एयर ड्रॉप करके पुराने फोन में ले लो, उसके बाद नए फोन को रीसेट कर लो और उसके बाद आप डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं। और इरेज कैसे करना है iPhone को, तो सेटिंग में जाना है, जो iPhone आपका नया है ऐसे आपने टाइम पास के लिए सेटअप कर लिया तो उसको इरेज कीजिए, ट्रांसफर और रीसेट iPhone पे क्लिक करके erase all content in setting continue कीजिए, इरेज iPhone कीजिए और कोई भी बैकअप यहाँ पे बनाने की जरूरत नहीं, बस आपके iPhone का पासकोड डालिए और यहाँ पे स्किप बैकअप करके इसको इरेज कर दीजिए। फिर से जो है वो स्क्रीन पे आ जाना चाहिए जो फर्स्ट बूट के बाद एक नया iPhone होता है। यहाँ पे एप्पल आईडी पासवर्ड मैंने डाला और यहाँ पे मेरा iPhone जो है रीसेट हो गया। अब इसको मैं साइड में रख देता हूँ। रीसेट होने के बाद वो ये कंडीशन में आ जाएगा, ये जो है ना वेलकम वाली स्क्रीन, इस कंडीशन में आ जाएगा। पुराना iPhone और नया iPhone साइड बाय साइड रखना है, दोनों iPhone को स्वाइप अप कर लेना है। पुराने iPhone में फेस आईडी लगेगी, नए iPhone में नहीं लगेगी। और यहाँ पे एक पॉपअप आएगा, इस पे आपको कंटिन्यू पे टैप करना है और एक दूसरे को स्कैन करवा के पुराने iPhone को नए iPhone स्कैन करवा के आपको आगे बढ़ जाना। लेकिन अगर समझो पॉपअप चला गया तो परेशान मत होना, फिर से रीसेट करने की जरूरत नहीं। या आपके पुराने iPhone को सिर्फ आप लॉक करके अनलॉक कीजिए, यहाँ पे फेस आईडी लगाइए और यहाँ पे आपका iPhone जो है उस पर वही पॉपअप वापस आ जाएगा। नए iPhone पे एक एनिमेशन आएगा, पुराने iPhone के अंदर कैमरा ओपन हो जाएगा, उससे आपको नए iPhone को स्कैन कर लेना। अगर आपका स्कैनिंग नहीं हो रहा, चलो तो यहाँ पे ऑथेंटिकेट मैन्युअली करके नीचे लिखा है, उस पर क्लिक कीजिए, एक कोड आएगा, वो कोड आपको iPhone के अंदर एंटर करना है और यहाँ पे दोनों iPhone जो है वो कनेक्ट हो जाएंगे आपके। तो एक बार ये iPhone कनेक्ट हो गए तो यहाँ पे आपको पुराने iPhone पे दिखाएगा सेटअप फॉर मी या फॉर माई चाइल्ड. तो सेटअप फॉर मी कर लो, अगर आप बच्चे को देना चाहते हैं तो सेटअप फॉर माई चाइल्ड कर सकते हैं। तो सेटअप फॉर मी पे जो है मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे पुराने iPhone का जो पासकोड है वो आपको नए iPhone के अंदर एंटर करना होता है। उसी के बाद जो है ये ऑथेंटिकेट होगा और आगे का प्रोसेस शुरू होगा। कुछ टाइम लगेगा, आपका नया iPhone जो है एक्टिवेट होगा, आपके वाईफाई से कनेक्ट होगा, वाईफाई वगैरह का पासवर्ड डालने की जरूरत नहीं। डेटा एंड प्राइवेसी वाला पेज आएगा, इस पर कंटिन्यू पे टैप कर लो आप। फिर फेस आईडी वाला पेज आएगा, सेटअप लेटर कर लो और उसके बाद ट्रांसफर या डेटा वाला पेज आएगा जहां पे iCloud से आपको डेटा ट्रांसफर करना है या पुराने iPhone से नए iPhone पे। तो हमको पुराने iPhone से नए iPhone पे करना है तो उस पर हम क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे सेटिंग अप योर अकाउंट लिख के आएगा, टर्म्स एंड कंडीशन वाला पेज आएगा, इस पे आप एग्री कर लो। उसके बाद आपकी एप्पल आईडी से आपका नया फोन सबसे पहले सेटअप होगा। फिर इस वाले पेज पे आएंगे जहां पे ये बोलेगा आपको make this your new iPhone, apps and data में जाके आप कस्टमाइज कर सकते हैं, कौन सा ऐप डेटा ट्रांसफर करना है कौन सा नहीं, हमको सब चीज करनी है। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप करो, अपडेट योर फोन ऑटोमेटिकली बोलेगा तो डाउनलोड ओनली पे रखता हूँ, अनलेस कि आपको सारे अपडेट्स ऑटोमेटिकली इंस्टॉल करना है। लोकेशन सर्विसेज है, इसको आप ऑन कर लीजिए, अच्छा रहता है, आपका फोन भी फाइंड होने में ये आपकी हेल्प करता है। और उसके बाद यहाँ पे साइलेंट मोड, और फिर आपको ये बताएगा कि एक्शन बटन कैसे यूज करना है, कैमरा कंट्रोल कैसे यूज करना है, तो इसको बस आप कंटिन्यू कंटिन्यू करते आगे बढ़ जाओ। इमरजेंसी एसओएस को भी कंटिन्यू कर दो और यहाँ पे transferring data from old iPhone to new iPhone दिखाएगा। अब यहाँ पे देखिए टाइम रिमेनिंग जो है वो एस्टिमेटिंग है, अब ये बताएगा दो घंटे लगेंगे, पांच मिनट लगेंगे, दस मिनट लगेंगे, तीन घंटे लगेंगे, लेकिन जितना भी लगेगा उससे आधे टाइम में आपका डेटा ट्रांसफर हो जाएगा। बस दोनों फोन को अच्छे से चार्ज करके रख देना, क्योंकि फोन ये प्रोसेस में थोड़े से गर्म होते हैं, चार्जिंग पे लगा के नहीं करेंगे तो बेटर है, ताकि ग्रीन स्क्रीन वगैरह से आप बच सके। बस इस पोजीशन में आप इनको रख दीजिए, तीन मिनट दिखा रहा है और डेटा ट्रांसफर हमारा हो जाएगा। डेटा ट्रांसफर कंप्लीट होने के बाद ट्रांसफर कंप्लीट आएगा पुराने iPhone पे और नए iPhone पे आएगा रिस्टोर कंप्लीट। पुराने iPhone पे जब आप करेंगे कंटिन्यू के ऊपर टैप, तो यहाँ पे आपको ये बताएगा कि इरेज दिस iPhone, तो यहाँ से ही आप iPhone को इरेज कर सकते हैं पूरी तरह से और इसको फिर बेच सकते हैं, या फिर बाद में इरेज करके भी उसको बेच सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों सेकंड मेथड पे। सपोज आपने iPhone नया लेने के पहले ही पुराना iPhone बेच दिया, आपको पैसे की जरूरत थी, आपने बेच दिया या एक्सचेंज कर लिया किसी वेबसाइट से, वेबसाइट वाला रुकने को तैयार नहीं है, उस केस में आप क्या करेंगे? तो आपको सबसे पहले पुराना iPhone बेचने के पहले ये स्टेप फॉलो करना है। अगर बेच चुके हो तो नहीं कर सकते। तो बेचने के पहले आप क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे मैं 15 प्रो मैक्स है, मैं 16 प्रो पे अपग्रेड कर रहा हूँ। तो मेरे पुराने iPhone की मुझे सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे मैं जाऊंगा जनरल में, जनरल में नीचे चले जाऊंगा ट्रांसफर और रीसेट iPhone में, और इसका आप बैकअप मैं बनाऊंगा iCloud के ऊपर। तो प्रिपेयर योर iPhone लिखा है ना, इस पे आपको क्लिक करना है। आपको 21 डेज तक अनलिमिटेड iCloud स्टोरेज मिलती है। पूरा डेटा iCloud पे बैकअप बना लो, नया iPhone लो और उसमें आप पूरा डेटा रिस्टोर करेंगे। वो कैसे करेंगे बता दो। फिलहाल आप कंटिन्यू पे टैप कीजिए, यहाँ पे पूरे ऐप्स आपको दिखाएगा आपके फोन में जो कुछ है, इसका डेटा भी आपको बैकअप बनाना है तो वही बना लीजिए। अगर आपको हूबहू वैसा ही फोन जो है चाहिए, बिल्कुल कोई सेटिंग वॉलपेपर कुछ चेंज नहीं चाहिए, तो बस इसको आप कंटिन्यू कीजिए और पूरा डेटा जो है आपका iCloud पे बैकअप ये बना देगा। उसके बाद ये बोलेगा you will be ready for your new iPhone, ये सब छोड़ो, डन पे टैप करो और यहाँ पे आपका बैकअप बनना शुरू हो गया। ये चेक कैसे कर सकते हैं आप बैकअप बना या नहीं बना, तो आपको थोड़ा बैक हो जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे आपके जो एप्पल आईडी ऊपर नाम लिखा है उसके नीचे लिखा होगा कि बैकअप इन प्रोग्रेस और कितना टाइम बचा है, क्या बचा है, वही बताएगा और पूरा iCloud बैकअप आपका इस तरीके से तैयार हो जाएगा। iCloud आपका बैकअप बन गया, आपने पुराना फोन रीसेट कर दिया, इरेज कर दिया, उसको बेच दिया, अब नया फोन आप लेके आ गए। अब नए फोन में आपको क्या करना है, अब आपके पास पुराना फोन तो है नहीं स्कैनिंग करने के लिए, तो लैंग्वेज और रीजन सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है। मैं इंग्लिश और इंडिया सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। फिर आपको नेक्स्ट पेज बोलेगा अपीयरेंस सिलेक्ट करने, वो कर लो। क्विक स्टार्ट में यहाँ पे सेटअप विदाउट अनदर डिवाइस पे हम लोग को क्लिक करना है क्योंकि हमारा पुराना iPhone है नहीं। सेटअप लेटर कर दीजिए। उसके बाद बस अपने घर के या ऑफिस के वाईफाई से आपके फोन को आपको कनेक्ट कर लेना है पासवर्ड एंटर करके। थोड़े टाइम में आपका फोन जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा वाईफाई के जरिए से। नया फोन है आपका तो उसको एक्टिवेट होने के लिए टाइम लगता है। फिर डेटा एंड प्राइवेसी वाले पेज पे आप आएंगे, कंटिन्यू पे टैप कर दो। उसके बाद सेटअप iPhone वाले पेज पे आएंगे, सेटअप फॉर माई सेल्फ कर दो, आपके लिए आप कर रहे हो। फिर फेस आईडी लगाने बोलेगा, लगाना है तो लगा लो, तो बाद में कर लेना। पासकोड कुछ भी एंटर कर लो, बाद में आप पासकोड चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद transfer your apps and data वाले पेज पे आप आएंगे, यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन है, from iCloud backup, Android phone, Mac PC या डोंट ट्रांसफर एनीथिंग। लेकिन हमको कहाँ से करना है, हमको आईक्लाउड बैकअप से करना है। हमने आईक्लाउड बैकअप बनाया था ना, तो हमको यहाँ पे आईक्लाउड बैकअप पे कर लेना है क्लिक। फिर अपने एप्पल आईडी से आपको साइन इन करना है, तो एप्पल आईडी और उसका पासवर्ड एंटर कीजिए। एक वेरिफिकेशन कोड आपके दूसरे एप्पल डिवाइसेस पे या फिर आपके फोन नंबर पे आएगा। एप्पल डिवाइस आपके पास एक और नहीं है, फोन नंबर पे आएगा, उसको यहाँ पे आपको एंटर कर लेना है और बस आगे बढ़ जाना है। टर्म्स एंड कंडीशन वाले पेज को एग्री कर लो। एप्पल आईडी से आपके नए फोन में यहाँ पे सबसे पहले साइन इन किया जाएगा। फिर आप सीधा आ जाएंगे चूज एन आईक्लाउड बैकअप वाले पेज पे। अब यहाँ पे जो आज मैंने बैकअप बनाया वो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, लेकिन वो पूरा हुआ नहीं है, इसलिए जो चौदह सितंबर वाला बैकअप है, मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ आपको कैसे आपको रिस्टोर करना है। वो बैकअप मैं यहाँ पे चूज कर लेता हूँ, उस पर मैं टैप कर लेता हूँ। यहाँ पे बताएगा मुझे कि make this your new iPhone, और यहाँ पे मैं कस्टमाइज भी कर सकता हूँ कौन सा कौन सा डेटा मुझे मेरे बैकअप में से। तो यहाँ पे बस मुझे सब कुछ चाहिए तो कंटिन्यू कर देता हूँ। अपडेट योर iPhone ऑटोमेटिकली भी आपकी मर्जी, आपको क्या करना है, कंटिन्यू या नहीं करना है। एक्शन बटन, कैमरा कंट्रोल, ये सब एक्सप्लेन करेगा। लास्ट चैप्टर में जैसे बताया था वैसे ही एप्पल बेटा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, अगर आपका पुराना iPhone बेटा अपडेट पे था तो ये वाला भी बेटा अपडेट पे होना चाहिए। अगर वो बेटा अपडेट पे था तो यहाँ पे कंटिन्यू कीजिए, नहीं था तो डोंट कंटिन्यू बेटा प्रोग्राम कीजिए। मेरा जो iPhone का बैकअप मैंने यहाँ पे रिस्टोर करना है वो बेटा अपडेट पे नहीं था, तो यहाँ पे डोंट पे मैं क्लिक करके आगे बढ़ जाऊंगा। फिर ये आ जाएगा इमरजेंसी एसओएस वाले पेज पे, कंटिन्यू करो और यहाँ पे आपका जो बैकअप है वो रिस्टोर होना शुरू हो जाएगा। अब Android से नए iPhone पे कैसे आप शिफ्ट हो सकते हैं वो भी बताता हूँ फटाफट से। इसको जो है आप यही जो है पोजीशन में रखना है, जैसे मैंने बताया, अगर आप सेटअप कर चुके तो रीसेट करना है। लैंग्वेज और रीजन आपको पहले सिलेक्ट कर लेना है। फिर ये अपीयरेंस पे आएगा, इसको कंटिन्यू करो, सेटअप विदाउट अनदर डिवाइस पे टैप करो, फिर सेटअप लेटर इन सेटिंग करो, अपने ऑफिस घर के वाईफाई से कनेक्ट कर लो इसको। फिर सेटअप फॉर माई सेल्फ करना है, फेस आईडी बाद में आप सेटअप कर सकते हैं, पासकोड कोई भी आप लगा लो यहाँ पे, यूज एनी वे कर दो। फिर यहाँ पे ये जो पेज है ये सबसे इंपॉर्टेंट पेज है जिसमें मैंने आपको बहुत सारी चीजें बताया था। तो यहाँ पे आपको फ्रॉम Android चूज करना है और यहाँ पे लिखा आ रहा है कि move to iOS आपके Android फोन पे आपको ओपन करना है। अगर आपको मिल नहीं रहा वो तो यहाँ पे ये क्यूआर कोड भी है, इसको अपने Android फोन से आप स्कैन कर लीजिए। ये मेरा एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा है, इससे मैं इसको स्कैन करता हूँ। प्ले स्टोर का लिंक है, ये लिंक ओपन हो जाएगा, इसको इंस्टॉल कर लेना है मेरे Android फोन पे मुझे, और फिर यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप करना है और यहाँ पे ओपन कर लेना है। यहाँ पे एग्री करना है आपको Android फोन के ऊपर, और ये वेरिफिकेशन कोड आ गया जो कि आपको यहाँ पे एग्री करके ये सारे परमिशन दे देना है Android फोन को। और फिर उसके बाद जो है ये फाइंड योर कोड वाले पेज पे आएंगे जहाँ पे आपको ये कोड एंटर करना है। ये कोड एंटर करने के बाद यहाँ पे iOS के फोन के साथ आपका Android जो है कनेक्ट हो गया। आपको क्या-क्या चीजें जो है वो भेजनी है, जैसे मैसेजेस, तो यहाँ पे ये सब अलाउ परमिशंस बहुत मांगता है Android फोन, लेकिन एनीवेज आपको ये अलाउ करना पड़ेगा। ऐप्स को भी अलाउ कर दीजिए। डिस्प्ले सेटिंग्स आपको करनी है नहीं करनी है तो बेटर रहेगा, क्योंकि इसका डिस्प्ले इसका डिस्प्ले अलग है, वो छोड़ दो। एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स, Whatsapp जो है उसको भी आपको कर देना है यहाँ पे। और यहाँ पे ये वाले पेज पे आ जाएंगे जहाँ पे मूव चैट्स टू iOS करके आएगा, स्टार्ट कर दीजिए और यहाँ पे ये जो इंस्ट्रक्शन बताएगा ये भी आपको फॉलो करना है। यहाँ पे मैं Whatsapp को सिर्फ ऑफ रखता हूँ कि मुझे करना नहीं है, बस आपको बताने के लिए वो पेज पे मैं लेके गया था, तो उसको आप फॉलो कर दीजिए। और यहाँ पे ऐड फाइल्स पे जाइए और यहाँ के जो भी फाइल्स है वो भी आप चूज कर सकते हैं। यहाँ पे फोल्डर आप चूज कर लीजिए, जैसे डाउनलोड वाला फोल्डर है, और फिर आपको यूज दिस फोल्डर करना है और फिर वो फोल्डर भी ट्रांसफर हो जाएगा आपका। अब इतना करने के बाद आप कंटिन्यू पे टैप कीजिए। यहाँ पे देखिए जो ट्रांसफर है वो शुरू हो गया आपके Android फोन से आपके iPhone पे, और ये ट्रांसफर भी वायरलेस ट्रांसफर रहने वाला है। ये 19 मिनट्स दिखा रहा है तो 19 मिनट्स इसको लगने दो ट्रांसफर होने के लिए। और ये फोन का स्क्रीन पीला नहीं है, यहाँ पे ट्रू टोन ऑन है। बहुत लोगों को लगता है अरे येलो टोन है डिस्प्ले में, ऐसा नहीं है, ट्रू टोन ऑन है। जब फोन सेटअप हो जाएगा तो हम उसको ऑफ भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो भी मैंने मेथड्स बताया इसके अंदर एक चीज मैं आपको और बताना चाहता हूं कि अगर आप पुराने iPhone से नए iPhone पे जा रहे हो और पुराने iPhone पे आपने Esim बना के रखा है तो वो Esim transfer आप नहीं कर पाएंगे, खास करके एयरटेल के यूजर्स। मैंने भी ट्राई किया, वो Esim transfer नहीं होता है। जियो में भी पता नहीं होता है नहीं होता है, बट इंडिया के अंदर Esim transfer जो है हो नहीं रहा है पुराने iPhone से नए iPhone पे। अगर होता है तो कर लीजिए, एक स्टेप आएगा उसमें आप कर लेंगे, लेकिन नहीं होता है तो कैसे आपको Esim transfer करना है, एक वीडियो डेडिकेटेड मैंने बनाया हुआ अलग से, वो आप फॉलो कर सकते हैं। मैं यहीं पे आपको बता देता हूँ। आपको बस Esim का जो प्रोसेस है वो फिर से इनिशिएट करना है। मतलब आपके पुराने iPhone पे आपको मैसेज डालना है जिसमें Esim है कि Esim के लिए नया आप एप्लीकेशन डालिए, आपका एयरटेल जियो जो कुछ है वो आपको क्यूआर कोड भेजेंगे ईमेल के जरिए, जो नए iPhone पे आपको स्कैन कर लेना है, बस इतना ही करना है। तो ये थे दोस्तों सारे मेथड्स डेटा ट्रांसफर करने के पुराने iPhone से नए iPhone पे। एक और मेथड ये भी है कि आपका मैक या पीसी है उसमें आप बैकअप बना के वो बैकअप को रिस्टोर कर सकते हो, लेकिन हर किसी के पास वो चीज होती नहीं है। और सबसे सिंपल जो मेथड्स है वो मैंने आपके सामने बता दिया। तो मैक और पीसी का रास्ता जो है वो चूज करने की आपको जरूरत नहीं, बस आपका जो नया iPhone है वो आप एंजॉय कीजिए जैसे मैं कर रहा हूँ। Android से आप iPhone पे जा रहे हो तब भी आप एंजॉय कर सकते हैं इस तरीके से डेटा ट्रांसफर करके, किसी भी थर्ड पार्टी ऐप की आपको जरूरत नहीं। या फिर आप iPhone से iPhone जा रहे हो तब भी कर सकते हो, iPhone भेज दिया है तब भी कर सकते हो। आप कौन सा मेथड इसमें से फॉलो करेंगे डेटा ट्रांसफर करने का, मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताइए। और अगर आपका वीडियो हेल्पफुल लगा है तो लाइक कीजिए इस वीडियो को और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.